भजन सहिता अध्याई एक सो तीन ये मेरे मन यहो आपको धन्य कहा और जो कुछ उसमें है वह उसके पवित्र नाम को धन्य कहे ये मेरे मन यहो आपको धन्य कहा उसके किसी उपकार को न भूलना वही तो तेरे सब अधर्म को उप्षमा करता है और तेरे सब रोगों को चंगा करता है वही तो तेरे प्रान को नाश होने से बचा लेता है और तेरे सिर पर करुना और दया का मुकुट बानता है वही तो तेरी लालसा को उत्तम पदार्थों से तुप्त करता है जिससे तेरी जवानी उकाप की नाई नई हो जाती है। यहवा सब पीसे हुऊं के लिए धर्म और न्याय के काम करता है। उसने मुशा को अपनी गती और इस्टाइलों पर अपने काम प्रगट किये। यहवा तयालू और अनुग्रह कारी है। विलंब से कूप करने वाला और अती करुण वह सदा सर्वदा वाद विवाद करता न रहेगा, न उसका कोद सदा के लिए भढ़का रहेगा। उसने हमारे पापों के अनुसार हमसे व्यवार नहीं किया। और न हमारे अधर्म के कामों के अनुसार हमको बदला दिया। जैसे आकाश पूद्वी के उपर उचा है, वै वारे अप्रधों को हमसे उतनी ही दूर कर दिया है, जैसे पिता अपने बालकों पर दया करता है, वैसे ही यहवा अपने डर्वयों पर दया करता है, क्योंकि वह हमारी सुष्टी जानता है, और उसको समरन रखता है कि मनुष्य मिट्टी ही है, मनुष्य की आयू घास के समान होती है वह मैदान के पूली की नाय पूलता है जो पवन लगते ही ठाहर नहीं सकता और न वह अपने स्थान में फिर मिलता है परंतु यहवा की करुणा उसके डर्वयों पर युग युग और उसका धर्म उनके नाती पोतों पर भी प्रगट होता रहता है अर्था उन पर जो अपना सिहासन स्वर्ग में स्थीर किया है और उसका राज्य पूरी सुष्टी पर है यहवा के दूतों तुम जो बड़े वीर हो और उसके वजन के मानने से उसको पूरा करते हो उसको धन्य कहो हे यहवा की सारी सिनाव हे उसके डहलूओ तुम जो उसकी इच्छा पूरी करते हो उसको धन्य कहो हे यहवा की सारी सुष्टी उसके राज्य के सब स्थानों में उसको धन्य कहो हे मेरे मन तू यहवा को धन्य कहा